आगरा में एक शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है जब दबंगो ने सड़क पर घायल युवक पर पेशाप कर दिया इतना ही नहीं आरूपी ने उससे पैर पकड़वाए जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है आला कि वीडियो आने के बाद पुलि सिकंद्रा थाना शेत्र के हाइवे का है दबंग आदित्य अपने साथी के साथ हाइवे से निकल रहा था इसी समय रास्ते में एक युवक लहु लुहान हालत में पड़ा था घायल युवक को देखकर ये दोनों रुके हाला कि घायल की मदद करने की बजाए आदित्य ने उसके मुँपर पेशाप किया उसके साथ ही ने इसका वीडियो बनाया इत्ता ही नहीं बाद में आरोपियों ने उस से पैर भी पकड़वाए वीडियो सामने आया तो पुलिस भी हैरान रह गई आनद फारन में पुलिस ने कारवाई करते हुए दोनों आरोपियों को प्रियान लेते हुए जिसकी जांच परताल सुरूखी जानकारी में ये आया कि ये सिखंद्रा थाना शेत्र का मामला है विगत तीन-चार महिने लगबत पुराना मामला वी तक बताया जा रहा है इसमें अभियोक्ती पहचान की गई और अभियोक्त जिसका नाम आदित बत अभियोक्त से पूछताच की जा रही है कि इस विडियो के में मौजूद अन्य इसके साथी कौन थे जो इस घटना को कारिद कर रहे हैं उन अभियोक्त के इन साथीों के लिए भी तीम में निकाल कर तविष्दी जा रही है और अभियोक्त को हिरासत में लेते हुए माननी गौरत अलब है कि ये विडियो तीन-चार महीने पुराना बताय जो रहा है जानकारी के अनुसार तबंगारों पिया दित्य पहले भी रंगबाजी करने के मामले में जेल जा चुका है पंजाब के स्री टीवी गले आगरा से मानवेंत्र मलोत्रा की रिपोर्ट पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद